Decimal expansion of real numbers. देखिए Real number का decimal expansion करना है तो इसमें दो तरह की चीजें हो सकती है। Real number can be express as a decimal. The decimal expansion of real number can be either terminating और non terminating, repeating, non terminating, non repeating. With the decimal expansion of real number we can check. चलिए देखते हैं। तो दोनों तरह की चीजें हो सकती है, एक तो टर्मिनेटिंग हो सकता है, एक तो नॉन टर्मिनेटिंग हो सकता है लेकिन रिपीट हो, एक हो सकता है नॉन टर्मिनेटिंग भी हो और नॉन रिपीटिंग भी हो। तो इस सब तरह के Real number को हम यहाँ एक्सप्रेस करेंगे। तो सबसे पहले हम एक्सप्रेस करने वाले हैं decimal expansion of rational number. Decimal expansion of rational number, ठीक है। अगर इनकी बात करते हैं, ठीक है, अगर इसकी बात करते हैं बाय द वे, तो इसमें जो सबसे पहला चीज आता है केस वन की अगर हम बात करते हैं, जो पहली कंडीशंस बनती है वो ये बनती है कि द रिमाइंडर बिकम्स जीरो। अगर किसी भी डेसिमल्स में पूरी तरह से डिवाइड हो जाए, कहीं ना कहीं जाके खत्म हो जाए, ठीक है, इसको बोलते हैं टर्मिनेटिंग, यानी कहीं ना कहीं उसका रिमाइंडर क्या हो जाए, जीरो हो जाए, इसलिए वो क्या है, टर्मिनेटिंग है। बात समझ में आ रही है? तो जो पहला एक्सपेंशन आता है, मान लेते हैं एग्जाम्पल के तौर पे आप समझ लीजिए one by four, one by four अगर फोर को डिवाइड करेंगे वन से, ठीक है, टू एट टू जीरो फाइव, ठीक है, आ गया। तो इसका वैल्यू क्या होगा, जीरो पॉइंट टू फाइव, इससे ज्यादा नहीं होगा। रिमाइंडर क्या आ गया, जीरो, ठीक है। इस तरह के बहुत सारे हो सकता है, बहुत सारा कंडीशंस अप्लाई। सेकेंड एग्जांपल लेते हैं, six three nine two five zero, two five zero six three nine two times five hundred one three nine five times, वापस फाइव टाइम्स, वापस सिक्स टाइम्स, रिमाइंडर क्या आ गया, जीरो आ गया, कहीं ना कहीं जाके खत्म हो गया रिमाइंडर। तो ये जो नंबर आया इसकी वैल्यू क्या आ गई, टू पॉइंट फाइव फाइव सिक्स आया कि नहीं आया। तो इस तरह के जो एक्सप्रेशंस आएंगे वो टर्मिनेटिंग कहलाएंगे बाय द वे। इसके बाद आते हैं केस टू। केस टू ऐसे कंडीशंस में क्या होता है, ऐसे कंडीशन में रिमाइंडर जीरो कभी नहीं आएगा। The remainder never becomes zero, the remainder never become zero, ठीक है। तो ये कंडीशन आती है। चलिए देखते हैं, मान लेते हैं two by three, two by three, three से डिवाइड करना शुरू करो टू को, जीरो पॉइंट एटीन आया, वापस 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 वापस, तो ये चलता रहेगा, ठीक है। तो इसको क्या बोल सकते हैं, two zero point six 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 चलता रहेगा, ठीक है। तो इसलिए उस जो रिपीट हो रहा है उसके ऊपर रेकरिंग लगा देते हैं, जो भी नंबर रिपीट हो रहा है उसके ऊपर, ठीक है। तो ये नॉन टर्मिनेटिंग है, यानी नॉन टर्मिनेटिंग का मतलब वो खत्म ही नहीं होगा, चलता रहेगा। लेकिन नॉन टर्मिनेटिंग के साथ क्या है, रिपीटिंग है, रिपीट हो रहा है, ओके, बात समझ में आ रही है, रिपीट हो रहा है बार बार, तो ये नॉन टर्मिनेटिंग और रिपीटिंग हो गया। और भी इस तरह के एग्जाम्पल्स अपन ले सकते हैं, चलिए देखते हैं नेक्स्ट। ओके, अगर decimal expansion of irrational number की बात करते हैं तो यहाँ पे decimal expansion of irrational number is non terminating non recurring, वो खत्म तो नहीं होता है लेकिन वो रिपीट भी नहीं होता है। In other word, number whose decimal expansion is non terminating non recurring is the irrational बोल सकते हैं। तो इस एग्जाम्पल के तौर पे हम आते हैं, लेते हैं suppose root two and pi, okay. जो रूट टू होता है उसका जो वैल्यू होता है वो क्या होगा, आप इसको स्क्वायर रूट करके डिविजिबल मेथड से निकाल सकते हैं। रूट टू का वैल्यू होता है one point one, one point four one four two one three five six two three seven three zero nine five zero eight eight zero one six eight eight seven two four two, ठीक है, जीरो नाइन सिक्स। कभी रिपीट नहीं हो, ख़त्म नहीं होगा, चलता जाएगा और रिपीट भी नहीं हो रहा है। और पाई का जो वैल्यू है वो क्या होता है, पाई का वैल्यू four point one four one five nine two six five three five eight nine seven nine three two three eight four six two six four three three eight, इस तरह से होता है। Three two seven nine five zero और आगे भी होता है। पाई का जो वैल्यू है बाईस बटे सात नहीं होता है। एक चीज समझ लो पहले, ये अप्रोक्सीमेटली वैल्यू है पाई का, सबसे नियरेस्ट वैल्यू, लेकिन पाई बटे सात, मैं सॉरी बाईस बटे सात नहीं हो। जीनियस थे आर्किमिडीज जिस जो थे ग्रेट जीनियस आर्किमिडीज, उन्होंने पाई का वैल्यू जो है three point one four zero eight four five से three point one four two eight five seven के बीच में दिया था, ठीक है। The value of pi correct fourth decimal three point one four six one, तो ये इसे बोलते हैं three point one four one six, four decimal correctly approximately मान लेते हैं। वाज फाउंड बाय आर्य, जो हमारे देश के थे मेनली आर्यभट्टाचार्य, उन्होंने पाई का वैल्यू सबसे पहले दिया था। Who was the great Indian mathematician and astronomer using the high speed computer and advanced algorithm? Pi has been computed to over the 1.24 trillion decimal place. उसके बावजूद भी उसको सॉल्व नहीं किया गया, ठीक है। पाई के बारे में एक इंटरेस्टिंग फैक्ट और बताते हैं कि पाई का जो वैल्यू होता है वो 14 मार्च को मनाया जाता है। पाई डे 14 मार्च को एक बज के उनसठ मिनट पे पाई डे मनाया जाता है। तो इससे पाई का वैल्यू से बड़ा रियल कनेक्ट थे। 14 मार्च यानी तीसरा मंथ हिला 14 मार्च एक बज के उनसठ मिनट।
ऐसे देखो 14 मार्च यानी थी थ्री मार्च थ्री, फोर्टीन वन फोर, एक बज के उनसठ मिनट। पाई का वैल्यू यही होता है, 5 डिजिट तो आपको पाई का वैल्यू मिल गया, ठीक है। देखिए Irrational number फाइंड करना है one by seven, one by three, दो Rational number के बीच में Irrational number. तो वन बाई सेवन का वैल्यू हमने थोड़ी देर पहले निकाला था, तो वन बाई सेवन का वैल्यू क्या आया था, zero point one four two eight five seven, यही आया था, यही रिपीट हो रहा था। और वन बाई थ्री का वैल्यू तो इजी था, वन थ्री थ्री, ये रिपीट हो रहा था, ठीक है। तो दोनों के बीच में निकालना है, ठीक है। तो क्या बोल सकते हैं, कोई भी ऐसा नंबर लीजिए जो इन दोनों के बीच में रहा हो, ठीक है, वो निकल जाएगा इजली। तो इनके बीच में कौन सा नंबर आएगा, zero point one four two, ठीक है, one four two eight five seven और जीरो पॉइंट थ्री थ्री के बीच में, ओके। तो इन दोनों के बीच में कोई नंबर्स ले लेते हैं, वही इनकी वैल्यू आएगी। ऐसा नंबर लेंगे जो रिपीट नहीं होता है, तो zero point four one four है, थ्री जीरो है, मान लो थ्री है तो वही थ्री थ्री है, वन फोर है, तो इनके बीच में ले लें टू जीरो या टू वन, तो zero point two one zero two one zero zero two one zero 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 two one ऐसे भी ले सकते हैं, या फिर ले सकते हैं zero point two one zero one, ठीक है, ऐसे ले लीजिए। पहले बहुत सारा निकाल सकते हैं, ऐसे भी ले सकते हैं zero point two one zero one zero zero one zero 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 one, ऐसा वैल्यू लेना है जो रिपीट ना होता हो, ठीक है। इस तरह की वैल्यूज हम ले सकते हैं, ठीक है। तो दो इरेशनल Rational number के बीच में Irrational number भी निकाल सकते हैं और कितना भी निकाल सकते हैं, आपको अपनी मर्जी से निकालना है, ठीक है। चलिए।